Ready start. पुरुष प्रधान समाज में प्राचीन काल से ही ऐसी व्यवस्थाएँ लागू की जाती रही हैं, जिनमें महिलाओं के लिए अपने उत्थान की बात सोचना तक दुष्कर प्रतीत होता है। यह समाज पूर्वी सभ्यता से संबद्ध हो अथवा पश्चिमी सभ्यता से, आधुनिक युग में जिस शिक्षा पद्धति को अपनाया गया, उसमें भी महिलाओं के लिए पर्याप्त विकास की संभावनाएँ नहीं थीं, क्योंकि अधिकांश अभिभावक लड़कियों के लिए उच्च शिक्षा के विरोधी थे। फिर लड़कों के लिए अलग और लड़कियों के लिए अलग अलग शिक्षा की व्यवस्था की गई, जिससे लड़कियों का पर्याप्त विकास नहीं हो पाया। सह शिक्षा की व्यवस्था के बाद से महिलाओं ने अनेक क्षेत्रों में पुरुषों को चुनौतियाँ देनी शुरू कर दी। धीरे धीरे ऐसा समय आया कि राजनीति में भी महिलाओं ने अपनी उपस्थिति दर्ज करवा दी, परंतु राजनीति में अभी भी उन्हें पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं हो सका है। राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधित्व को लेकर दो बातें सामने आती हैं। क्या उन्हें पर्याप्त प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए और मिलना चाहिए तो क्यों? क्या उन्हें राजनीति में पर्याप्त प्रतिनिधित्व की आवश्यकता नहीं है? और यदि आवश्यकता नहीं है तो क्यों? इस संदर्भ में ध्यातव्य है कि वर्तमान समाज में दो वर्ग हैं, सुधारवादी अथवा विकासवादी तथा रूढ़िवादी। सुधारवादी वर्ग द्वारा ऐसा कहा जा रहा है कि महिलाओं को राजनीति के साथ अन्य क्षेत्रों में भी पर्याप्त प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं होने से हमारे समाज का पर्याप्त विकास असंभव है। दूसरी ओर रूढ़िवादियों का मानना है कि महिलाओं के घर से बाहर आ जाने के बाद उसका बुरा प्रभाव परिवार पर पड़ेगा।
ऐसा इसलिए कि हमारे पारिवारिक व्यवस्था में घर को संभालने का दायित्व महिलाओं पर है और उनके घर के बाहर आने से यह व्यवस्था ही टूट जाएगी तथा समाज के विकास की नींव ही कमज़ोर पड़ जाएगी। यदि सूक्ष्मतापूर्वक देखा जाए तो ऐसा प्रतीत होता है कि सुधारवादियों और रूढ़िवादियों दोनों के तर्क में सत्यता है, परंतु यह ध्यातव्य है कि क्या महिलाओं को हमेशा चहारदीवारियों के अंदर ही कैद कर रखा जाएगा। हमारे समाज में अनेक ऐसे उदाहरण हैं जब महिलाओं ने पारिवारिक दायित्वों को संभालते हुए भी सक्रिय राजनीति में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। भारतीय सभ्यता के इतिहास में सर्वाधिक विकसित समाज संभवतः ऋग्वैदिक काल से में ही था। इस समय समाज में महिलाओं को प्रत्येक क्षेत्र में पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त थे, शिक्षा से लेकर राजनीति तक। इस काल में महिलाएँ वैदिक ऋचाओं के सृजन से लेकर सभा और समिति जैसी सर्वोच्च राजनीतिक संस्थाओं में अपनी सशक्त उपस्थिति दर्ज करवाती थीं। परंतु दुर्भाग्यवश वैदिक काल का ऐसा आदर्श उपस्थित होने के बावजूद हमारे देश में महिलाओं को दबाकर रखने की प्रवृत्ति क्रमशः विकसित होती चली गई।